नमस्कार दोस्तों तो PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो हमारा टारगेट धीरे धीरे अपने कंप्लीट करने की ओर चल रहे हैं। तो अपने राजस्थान अध्ययन का संपूर्ण निचोड़ आपको लगातार दिया जा रहा है और आपको रोज़ क्लास मिलती है, ये ध्यान रखना। और रोज़ क्लास मिलेगी शाम को सात बजे, इसका रिवाइज आपको रोज़ शाम को सात बजे इसकी लाइव क्लास मिलती है, ध्यान रखना। कई साथी कल कमेंट कर रहे थे कि सर इसकी रोज़ क्लास मिलती है क्या, डेली क्लास मिलती है क्या? तो ध्यान रखना इसकी डेली क्लास मिलती है शाम को सात बजे लाइव, ठीक है। और इसका लगातार अपने रिवीजन कर रहे हैं। आज अपने कक्षा दस का तीन नंबर अपने पार्ट पढ़ेंगे, जिसके अंदर आपको इतिहास लगातार दिया जा रहा है। मेवाड़ अपने पढ़ लिया, जोधपुर पढ़ लिया, और अब अपने बचे हुए जो अजमेर है वो अजमेर के हैं, इसके अलावा प्रतिहार चौहान वंश है, इसके अलावा वो बचे हुए हैं वो अपने इसके अंदर पढ़ पढ़ लेंगे। बाकी आपको सभ्यता वगैरह वो करवा दी One Liner Question के माध्यम से छोटे छोटे पार्टों के अंदर आपको मैं यहाँ पे रिवाइज करवाया जा रहा हूँ। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करेंगे, और जो भी विद्यार्थी हमारे चैनल पर नहीं है तो जरूर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके पास लगे बेल आइकन का घंटा दबाएँ, ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगा। तो स्टार्ट करें कक्षा सात कक्षा दस की तीन नंबर सीरीज अपने देखिए। कल मैंने एक सौ सत्तानवे क्वेश्चन तक मैंने कंप्लीट करवा दिए। अब देखो आगे थोड़ी सी डिटेल बता देता हूँ। अगर कोई साथी ये पुस्तक आप कोई खरीदना चाहता है उसके नंबर बता देता हूँ, अस्सी पाँच सौ अस्सी बाईस डबल जीरो एक। इस नंबर पे आप ओनली व्हाट्सअप मैसेज करके अस्सी पाँच सौ अस्सी बाईस डबल जीरो एक ओनली व्हाट्सअप मैसेज करके इस पुस्तक का प्राइस पूछ लेना और आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों व्यवस्था आपको मिल जाएगी। या आप बाजार वाले से किसी दुकान वाले से कहकर आप ये पुस्तक है मंगवा सकते हो, तो ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो। इस नंबर पे आप एड्रेस वगैरह डाल देना, आपको ऑनलाइन पुस्तक ये मिल जाएगी, क्योंकि बाजार के अंदर बुक उपलब्ध है NANAK CLASSES के नाम से। इसके जो है लेखक है वो है शिव सर के द्वारा ये जो है क्वेश्चन बड़े शानदार तरीके से इसमें लिए गए हैं। तो स्टार्ट करें एक सौ अठानवे नंबर क्वेश्चन से। देखो, राव जोधा ने जोधपुर शहर कब बसाकर उसे राजधानी बनाई? और आपको डेली इसी चैनल पर है सुबह सात बजे इंडिया वर्ल्ड की CURRENT AFFAIRS की क्लास मिलती है रोजाना, अंतर्राष्ट्रीय व राष्ट्रीय की CURRENT AFFAIRS है मात्र पंद्रह मिनट की क्लास, और एग्जाम के लिए आपके लिए CURRENT AFFAIRS की रामबाण क्लास होती है। तो राव जोधा ने जोधपुर शहर कब बसा बसाकर उसको राजधानी बनाई? तो चौदह सौ उनसठ के अंदर जोधपुर की स्थापना हुई थी। रणमल की हत्या के बाद में चौदह सौ अड़सठ ईस्वी के बाद राव जोधा मेवाड़ से भागकर सर्वप्रथम किस क्षेत्र को जीतता है? ये जीतता है मंडोर को। किसको जीतता है? मंडोर को। राव जोधा ने मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किस पहाड़ी पर करवाया था? तो ये करवाया था चिड़िया टूंक पहाड़ी पर। किस पर करवाया था? चिड़िया टूंक पहाड़ी पर। राव जोधा ने किस दिल्ली सुल्तान को हराकर प्रसिद्धि प्राप्त की थी? राव जोधा ने किस दिल्ली सुल्तान को हराकर प्रसिद्धि प्राप्त की? तो ये रहा था बहलोल लोधी को। किसको? बहलोल लोधी को।
राव जोधा को जोधपुर का प्रथम प्रतापी शासक मानने वाले विद्वान कौन थे? राव जोधा आपको पता है ये थे राजस्थान के अंदर जोधपुर में राठौड़ वंश के संस्थापक थे। तो ये प्रतापी शासक मानने वाले थे कौन विद्वान है? हीराचंद ओझा। कौन थे? हीराचंद ओझा। अब देखो मारवाड़ के शासकों का कालक्रम देखो, चंद्रसेन का था सोलह पंद्रह सौ बासठ से लेकर पंद्रह सौ इक्यासी, मालदेव का था पंद्रह सौ इकतीस से लेकर पंद्रह सौ बासठ, उदय सिंह का था पंद्रह सौ तिरासी से लेकर पंद्रह सौ पचानवे और राव जोधा का था चौदह सौ अड़तीस से लेकर चौदह सौ नवासी। उसके बाद में ये बाकी शासक आए थे। खानवा युद्ध में मारवाड़ की तरफ से सेना लेकर कौन आया था? खानवा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ सत्ताईस के अंदर है। उसी समय आपको पता है मारवाड़ की तरफ से आया था राव सातल। कौन आया था? राव सातल आया था उस समय। जोधपुर राज्य की ख्यात में किस वंश को राजा विश्वउत्मान के पुत्र राजा वृहद बल से पैदा होना लिखा है? तो जोधपुर की ख्यात में किस वंश को लिखा? तो ये लिखा है राठौड़ वंश को। किसको लिखा है? राठौड़ वंश। राठौड़ वंश के राजाओं को सूर्यवंशी व ब्राह्मण भलराव की संतान किसने माना है? यह माना है दयालदास ने। किसने माना है? राठौड़ वंश के राजाओं को सूर्यवंशी व ब्राह्मण बलराव की संतान किसने माना? दयालदास ने। मारवाड़ के राठौड़ों को कनौज की शाखा से उत्पन्न किस साहित्यकार ने माना है? तो मारवाड़ के राठौड़ों को कनौज की शाखा से उत्पन्न माना है मुहणोत नैणसी ने। किसने? मुहणोत नैणसी ने। मारवाड़ का कौन सा शासक स्वतंत्रता प्रेमी था जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी? तो वो था आपको पता है चंद्रसेन, जिसको प्रताप का अग्रगामी बोलते हैं ना, प्रताप का अग्रगामी पथ प्रदर्शक इसको बोलते हैं चंद्रसेन को। इसने क्या है, इसने क्या है मुगलों की अधीनता स्वीकार है नहीं की थी। राठौड़ शासक राव चंद्रसेन की घोड़े पर सवार प्रतिमा कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है सारण के अंदर, सारण है पाली में। राठौड़ वंश के राव मालदेव का राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ था? तो सोजत पाली के अंदर। किसका? राठौड़ वंश के राव मालदेव थे, उनका राज्याभिषेक हुआ था सोजत पाली के अंदर। राजस्थान के ताजमहल जिसको जसवंत थड़ा बोलते हैं, इसका निर्माण किस शासक ने करवाया? तो ये जोधपुर के सरदार सिंह ने। किसने करवाया था? जोधपुर के सरदार सिंह। उन्होंने राजस्थान का जो ताजमहल है जिसको बोलते हैं जसवंत थड़ा, उसका निर्माण सरदार सिंह ने करवाया। कृष्णा कुमारी विवाद को लेकर जयपुर और जोधपुर के शासकों में कौन सा युद्ध होता है? तो कृष्ण कृष्णा कुमारी का एक विवाद होता है जयपुर और जोधपुर जोधपुर के बीच में, इन शासकों के बीच में युद्ध होता है गिंगोली का युद्ध। कौन सा होता है? गिंगोली का युद्ध। मारवाड़ के किस शासक को संन्यासी राजा की उपाधि दी गई? मारवाड़ के किस शासक को संन्यासी राजा की उपाधि दी गई? ये दी गई मान सिंह को। किसको दी गई है? मान सिंह को।
राव चंद्रसेन से समकालीन शासक थे। राव चंद्रसेन के समकालीन शासक थे अकबर, महाराणा प्रताप और उदय सिंह। अब आपको पता है दिल्ली के अंदर अकबर थे और इधर मेवाड़ के अंदर थे महाराणा प्रताप और इधर भी उदय सिंह थे, राव चंद्रसेन के समकालीन थे ये। मालदेव की पत्नी रानी उमादे कहाँ सती हुई थी? ये हुई थी गुंदोज के अंदर। ध्यान रखना, महत्वपूर्ण लाइन है आपके लिए। मालदेव की पत्नी है जो रानी उमादे, जिसको रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध है, वो कहाँ पर सती हुई? गुंदोज में। राव सिंहा ने राठौड़ वंश की स्थापना करने के बाद अपनी राजधानी किसे बनाया? तो राव सिंहा ने राठौड़ वंश की स्थापना की थी, लेकिन वास्तविक संस्थापक था राव जोधा, और राव सिंहा ने सबसे पहले राठौड़ वंश की स्थापना की थी और राजधानी बनाई थी खेड़ा को। किसको? खेड़ा को। मुगलों की अधीनता स्वीकार करने वाला मारवाड़ का प्रथम शासक था उदय सिंह। आपको पता है मुगलों की अधीनता स्वीकार करने वाला मारवाड़ का प्रथम शासक कौन था? उदय सिंह। राव चंद्रसेन का जन्म कब हुआ था? 1541 के अंदर। कब है? 1541 में। सूर सिंह को सवाई की उपाधि किस मुगल बादशाह ने दी थी? तो सूर सिंह को सवाई की उपाधि दी थी अकबर ने। किसने दी थी? अकबर ने मुगल बादशाह की उपाधि दी थी। गज सिंह को दल थम्बन की उपाधि किस शासक के द्वारा दी गई थी? गज सिंह को दल थम्बन की उपाधि दी थी जहांगीर ने, और सूर सिंह को सवाई की उपाधि दी थी अकबर ने। तो दोनों अलग अलग है, याद रखना इनकी उपाधियां। मारवाड़ के राठौड़ों की कुल देवी कौन थी? तो मारवाड़ के राठौड़ों की कुल देवी थी नागणेची माता। कौन थी? नागणेची माता। पाहेबा साहिबे के युद्ध के बाद मालदेव ने बीकानेर का प्रशासक किसे बनाया? पाहेबा साहिबा के युद्ध के बाद मालदेव ने बीकानेर का प्रशासक किसे बनाया? यह बनाया था कुंपा को। किसको? कुंपा को। मारवाड़ की पन्नाधाय ने किस शासक को औरंगजेब के चंगुल से छुड़ाया था? तो मारवाड़ की पन्नाधाय ने, पन्नाधाय थी, उन्होंने किस शासक को औरंगजेब के चंगुल से छुड़ाया? तो ये छुड़ाया था अजीत सिंह को। किसको? अजीत सिंह को। वीर दुर्गादास ने राठौड़ वंश के राजकुमार अजीत सिंह को सिरोही में किसके पास रखा? वीर दुर्गादास ने राठौड़ वंश के जो राजकुमार है ना अजीत सिंह, उनको किसके सिरोही में किसके पास रखा? तो ये पुष्करणा ब्राह्मण जयदेव के पास सिरोही के अंदर इनको रखा था। जोधपुर शासक राव मालदेव द्वारा बनाए गए दुर्ग कौन कौन से थे? इसके अंदर था एक तो मालकोट मेड़ता का किला, किसके द्वारा बनाए गए? मालदेव के द्वारा। पोकरण दुर्ग और रिया दुर्ग ये भी बनाए गए। सोजत और रिया का किला ये भी बनाए गए थे। कहाँ पर? जोधपुर के अंदर बनाए गए थे राव मालदेव द्वारा। जोधपुर के किस शासक का देहांत आगरा में हुआ वह उनका अंतिम संस्कार यमुना नदी में किया गया? वो शासक था गज सिंह। बड़े शानदार लाइन है। किसका? गज सिंह का क्या है देहांत तो इसका आगरा में हुआ, लेकिन अंतिम संस्कार यमुना नदी के किनारे किया गया। जोधपुर के महाराजा जसवंत सिंह के पुत्र अजीत सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो जोधपुर के महाराजा थे जसवंत सिंह और उनके पुत्र थे अजीत सिंह, इनका जन्म हुआ था लाहौर के अंदर।
मारवाड़ के किस शासक के बिना जीवित उत्तराधिकारी के मृत्यु हो जाने पर मुगल बादशाह औरंगज़ेब द्वारा जोधपुर राज्य मुगल साम्राज्य में मिला गया, मिला लिया गया था? तो उस समय आपको पता है किस शासक के बिना, तो ये महाराणा जसवंत सिंह प्रथम के बिना जीवित उत्तराधिकारी के मृत्यु हो जाने पर मुगल बादशाह औरंगज़ेब द्वारा जोधपुर का जो राज्य ना, वो मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। मारवाड़ के राजकुमार अजीत सिंह के सुरक्षित पालन पोषण हेतु वीर दुर्गादास राठौड़ को मेवाड़ के किस शासक ने अपने शरण देकर यहाँ केलवा की जागीर प्रदान की? तो वो थी राज सिंह। ठीक है, मेवाड़ के राज सिंह ने क्या अपने यहाँ शरण देकर केलवा की जागीर प्रदान की थी? किसको? अजीत सिंह को। मारवाड़ जोधपुर का कौन सा शासक नाथ संप्रदाय का अनुयायी हो गया तथा उसने जोधपुर के अंदर नाथ संप्रदाय के मठ महामंदिर का निर्माण करवाया? तो ये करा था महाराजा मान सिंह ने। किनसे? महाराजा मान सिंह ने। किशनगढ़ की राठौड़ वंश की रियासत की स्थापना किसने की थी? किशनगढ़ की राठौड़ वंश की रियासत की स्थापना की थी जोधपुर के शासक मोटा राजा उदय सिंह के पुत्र किशन सिंह ने। तो जोधपुर शासक मोटा राजा उदय सिंह थे ना, उनके पुत्र थे किशन सिंह, उन्होंने राठौड़ वंश की रियासत की स्थापना की थी। जोधपुर शासक अजीत सिंह द्वारा जोधपुर विजय के पश्चात अपनी लड़की का विवाह सवाई जय सिंह के साथ किया। उसका नाम क्या था? वो था सूरज कंवर। क्या नाम था इसका? सूरज कंवर इसका नाम था। मारवाड़ के महाराजा जसवंत सिंह प्रथम का राज तिलक कहाँ किया गया? मारवाड़ के महाराजा थे जसवंत सिंह प्रथम, इनका राज तिलक किया गया था आगरा के अंदर। कहाँ पर है? आगरा में। जोधपुर नरेश जसवंत सिंह की मृत्यु के बाद उनके उत्तराधिकारी कुंवर अजीत सिंह ने वीर दुर्गादास की सहायता से जोधपुर का राज्य कब वापस कब प्राप्त किया था? तो ये वापस किया था 1707 के अंदर। किसने? कुंवर अजीत सिंह ने वीर दुर्गादास की सहायता से क्या जोधपुर का साम्राज्य वापस लिया था। जोधपुर के किस महाराजा ने अंग्रेज़ों की अधीनता स्वीकार की थी? जोधपुर के ऐसे कौन से महाराजा थे जिन्होंने अंग्रेज़ों की अधीनता स्वीकार कर ली? वो थे मान सिंह। कौन थे? मान सिंह। किस शासक की मृत्यु पर औरंगज़ेब ने कहा था कि आज कुफर का दरवाज़ा टूट चुका है? तो ये धर्म विरोध का दरवाज़ा टूट गया तो महाराजा जसवंत सिंह प्रथम, यानी कि किस शासक की मृत्यु पर है? महाराजा जसवंत सिंह प्रथम की जब मृत्यु हुई तब औरंगज़ेब ने कहा कि आज कुफर का दरवाज़ा टूट गया है। मारवाड़ में राठौड़ वंश के प्रारंभिक शासकों का कालक्रम देखो। सबसे पहले राव सिंहा, उसके बाद में राव अस्थान, फिर राव दुहड़, फिर राव रागमाल। तो ये आए थे सबसे पहले राठौड़ वंश के अंदर। राव बीका मारवाड़ के किस शासक का पुत्र था? राव बीका है ना, वो मारवाड़ के किस शासक का पुत्र था? वो था राव जोधा का। जो वास्तविक संस्थापक था राव जोधा, उसका पुत्र था राव बीका, जिसने बीकानेर की स्थापना की थी। राव बीका ने जांगल प्रदेश में राठौड़ वंश की नींव कब डाली? ये देखो चौदह सौ पैंसठ के अंदर नींव डाली थी। राव बीका ने बीकानेर कब शहर बसाया? तो देखो नींव तो इसने राठौड़ वंश की डाली थी चौदह सौ पैंसठ में, और बीकानेर की स्थापना हुई थी चौदह सौ अट्ठासी के अंदर।
बीकानेर रियासत पर किस वंश का शासन स्थापित हुआ? तो राठौड़ वंश का। राव बीका ने बीकानेर शहर की स्थापना किसके सहयोग से की थी? तो ये करणी माता और जाट सरदार नरा के सहयोग से इसने बीकानेर शहर की स्थापना की थी। देश में करणी माता के मूल मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? देश में करणी माता के मूल मंदिर का जो निर्माण है वो करवाया था राव बीका ने। किसने करवाया था? राव बीका ने। बीकानेर के शासकों का कालक्रम देखो शासन अवधि में सबसे पहले बीका आए थे राव बीका, उसके बाद में लूणकर्ण, फिर राव जैतसी, फिर आए थे कल्याणमल। इनका क्रम आपको याद रखना है, ये बीकानेर शासकों का कालक्रम है। किस बीकानेर शासक ने शाहजहां के दक्षिण अभियानों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो ये निभाई थी कर्ण सिंह ने। यानी कि किस बीकानेर शासक ने शाहजहां के दक्षिण अभियानों के अंदर महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो कर्ण सिंह। बीकानेर के कर्ण सिंह व नागौर के अमर सिंह के बीच किस गाँव की सीमा विवाद को लेकर मतीरे री राड़ सोलह में हुई थी? तो जाखनिया गाँव। कौन सा था? बीकानेर के कर्ण सिंह और नागौर के अमर सिंह के बीच में क्या है, गाँव की सीमा को विवाद को लेकर मतीरे की राड़ हुई थी सोलह सौ चौवालीस के अंदर है। कहाँ पर है? जाखनिया गाँव के अंदर। चिंतामणि भट्ट के किस ग्रंथ में कर्ण सिंह को जांगलदर बादशाह कहा गया है? चिंतामणि भट्ट का ग्रंथ है सुख सप्ती। कौन सा है? सुख सप्तति, ठीक है, सप्तति। तो ये चिंतामणि भट्ट का ग्रंथ है। इसमें इस ग्रंथ के अंदर बीकानेर के शासक कर्ण सिंह को जांगलदर बादशाह कहा गया है। साहित्य रचना के बारे में देखो, शुभ सती किसका है? चिंतामणि भट्ट का। साहित्य कल्पद्रुम है कर्ण सिंह का। और कर्णभूषण किसका है? गंगानंद मैथिल का। याद रखना कर्णभूषण किसका है? गंगानंद मैथिल का ये पुस्तक है इसकी। गंगानंद मैथिल किस शासक के दरबारी कवि थे? तो ये थे कर्ण सिंह, बीकानेर के कर्ण सिंह के दरबारी कवि थे। राय सिंह की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो बीकानेर के शासक था राय सिंह, उसकी मृत्यु हुई थी बुरहानपुर। किस शासक को औरंगजेब ने माही भ्रातव की उपाधि दी थी? यह क्वेश्चन एग्जाम में आया था, किसमें पता नहीं, पिछली बार ये क्वेश्चन में आया था। ये क्वेश्चन भी किस शासक को औरंगजेब ने माही भ्रातव की उपाधि दी थी? ये दी थी अनूप सिंह को। 1570 नागौर दरबार में बीकानेर के किस शासक ने मुगलों की अधीनता स्वीकार की? उस समय थे कल्याणमल, ठीक है, कल्याणमल ने बीकानेर की तरफ से सबसे पहले मुगलों की अधीनता स्वीकार की थी। वेली कृष्ण रुक्मणी ग्रंथ के लेखक कौन है जिसे दुरसा आड़ा ने पाँचवें वेद और उन्नीसवें पुराण की संज्ञा दी है? तो वेली कृष्ण किसकी है? पृथ्वीराज राठौड़ की। किसने अकबर के शासन के दौरान बलूच विद्रोह के दमन की महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? निम्न में से किसने अकबर का जब शासन चल रहा था उसी दौरान बलूच विद्रोह के दमन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो ये बीकानेर के राय सिंह हैं। पंद्रह सौ चौहत्तर में महाराजा धीराज की उपाधि धारण कर बीकानेर के शासक कौन बने थे? तो ये बने थे राय सिंह। अब देखो बीकानेर के राय सिंह के बारे में, तो इन्होंने बीकानेर के अंदर एक तो जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया, जूनागढ़ के दरवाजे पर जयमल फत्ता की पाषाण मूर्तियाँ भी लगवाई, जूनागढ़ दुर्ग में राय प्रशस्ति अंकित करवाई थी और मुंशी देवी प्रसाद ने इन्हें राजपुताने का कर्ण की संज्ञा दी है। तो याद रखना, मुंशी देवी प्रसाद ने बीकानेर के शासक राय सिंह को राजपुताने का कर्ण की संज्ञा दी है। फिर देखो बीकानेर के राय सिंह के बारे में, राय सिंह को मुगल दरबार का स्तंभ बोलते हैं, ठीक है, याद रखना। राय सिंह अकबर का दूसरा और जहांगीर का प्रथम विश्वास पात्र जो है शासक था ये। अकबर का तो दूसरा था और जहांगीर का प्रथम विश्वास पात्र था राय सिंह। राय सिंह ने राय सिंह महोत्सव ग्रंथ भी लिखा था और राय सिंह के काल में बीकानेर चित्रकला की शुरुआत भी हुई थी। यह भी आपको पता है कि राय सिंह के समय बीकानेर के अंदर चित्रकला की शुरुआत हुई थी। बीकानेर शासक लूणकरण नारनौल के नवाब अबी मीरा से लड़ता हुआ 1526 में किस युद्ध में मारे गए? तो ये दोषी युद्ध में। किस युद्ध में मारे गए थे? दोषी युद्ध में। किस ग्रंथ में राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहा जाता है? देखो उनको बोलते हैं राजपुताने का कर्ण बोलते हैं राय सिंह को, और कलयुग का कर्ण बोलते हैं राव लूणकरण को। किस ग्रंथ में? जैत सिरो छंद। किसको है? जैत सिरो छंद बीठा बीठू सुजा का। बीकानेर शासक लूणकरण के बारे में देखो, लूणकरण राव बीका का पुत्र था, याद रखना, ठीक है। लूणकरण राव बीका का पुत्र था और राव बीका किसका पुत्र था? राव जोधा का, याद रखना, राव जोधा का पुत्र था राव बीका और बीका का पुत्र लूणकरण। 1505 से 1526 तक इसका शासन रहा। करम चंद्रो वसो कीर्तम काव्य में इनकी तुलना कर्ण से की गई और लूणकरण झील का निर्माण इसने बीकानेर के अंदर करवाया था। जैत सिंह ने पंद्रह ईस्वी में काबुल के मुगल शासक व हुमायूं के भाई कामरान को पराजित किया। इसकी जानकारी मिलती है, तो इसकी जानकारी राव जयसिंह छंद में मिलती है। कहाँ पर मिलती है? राव जयसिंह छंद। बीकानेर पर मालदेव के आक्रमण के समय राव जैत सिंह ने अपने मंत्री नागराज को किसके पास सहायता के लिए भेजा? ये भेजा था शेर शाह सूरी को। एक एक लाइन आपके लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बस एक या दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ध्यान रखना। तो बीकानेर पर मालदेव के आक्रमण के समय राव जयसिंह ने अपने मंत्री नागराज को किसके पास सहायता के लिए भेजा? शेर शाह सूरी को। खानवा युद्ध में बीकानेर की तरफ से किस शासक ने भाग लिया था? देखो खानवा के युद्ध में बीकानेर की तरफ से भाग लिया था कल्याणमल ने। इसने लिया था कल्याणमल। बीकानेर के राठौड़ शासकों की कुल देवी कौन है? तो वो है करणी माता। बीकानेर के राठौड़ों की कुल देवी करणी माता। और बीकानेर के राठौड़ वंश के प्रतापी शासकों का सही कालक्रम देखो। प्रतापी शासक सबसे पहले राव बीका आए थे, फिर राव लूणकरण, फिर राव जैतसी और फिर कल्याणमल। ये बीकानेर के प्रतापी शासक थे। भारत संघ की अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजस्थान के प्रथम शासक कौन थे? तो वो थे, आपको पता है कौन थे?
ये थे बीकानेर के शार्दुल सिंह। कौन थे? बीकानेर के शार्दुल सिंह। बीकानेर के किस शासक के शासनकाल को बीकानेर चित्रकला शैली का स्वर्णकाल कहते हैं? तो आपको पता है स्वर्णकाल किसको बोलते हैं? अनूप सिंह का समय बीकानेर का स्वर्णकाल था। गंगा लहरी दसम भागवतरा दुहा ग्रंथ के लेखक कौन है? तो गंगा लहरी दसम भागवतरा दुहा लेखक के ग्रंथ है पृथ्वीराज राठौड़। बीकानेर के किस शासक ने राजपूतों में कन्याओं को न मारने की आण जारी करवाई थी? बीकानेर के किस शासक ने देखो राजपूतों के अंदर कन्याओं को न मारने की आण जारी करवाई, तो वो करवाई थी रतन सिंह ने। किसने? रतन सिंह। बीकानेर में रतन बिहारी मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो ये रतन सिंह ने। किसने? रतन सिंह ने रतन बिहारी मंदिर का निर्माण करवाया। अंग्रेजों ने किस बीकानेर शासक की सहायता से प्रसन्न होकर टिब्बी परगने व चालीस गाँव उपहार में दिए थे? तो ये दिए थे सरदार सिंह। देखो अंग्रेजों ने किस बीकानेर शासक की सहायता से प्रसन्न होकर उसको क्या है टिब्बी परगने और चालीस गाँव उपहार में दिए सरदार सिंह, क्योंकि सरदार ने सरदार सिंह ने अंग्रेजों की सहायता की थी। बीकानेर के किस शासक ने सर्वप्रथम बीकानेर में सती प्रथा व जीवित समाधि प्रथा पर रोक लगाई? तो ये लगाई थी बीकानेर के अंदर है सरदार सिंह ने। किस शासक ने पहली बार बीकानेर में हिमालय की नदियों को पानी को लाने वाला सपना देखा? उसी के काल में बीकानेरी भुजिया बनाने की शुरुआत हुई थी। उस समय थे डूंगर सिंह। कौन थे? डूंगर सिंह, यानी कि हिमालय की नदियों के पानी को उन्होंने सपना भी देखा और बीकानेरी भुजिया की शुरुआत हुई थी डूंगर सिंह के समय। वह शासक जिसने दक्षिण भारत से अनेक मूर्तियाँ लाकर बीकानेर के 33 करोड़ करोड़ी करोड़ देवी देवताओं के मंदिर में रखवाई थी, उस समय शासक थे अनूप सिंह। किसने रखवाई थी? अनूप सिंह ने। मणिराम किस शासक के दरबारी कवि थे जिन्होंने अनूप व्यवहार सागर, अनूप विलास और तीर्थ रत्नाकर ग्रंथ लिखे? तो मणिराम किसके दरबारी कवि थे? ये थे अनूप सिंह के समय। इन्होंने अनूप व्यवहार सागर, अनूप विलास और तीर्थ रत्नाकर ग्रंथ लिखे थे। किस शासक के शासनकाल में आनंद राम ने पहली बार गीता का राजस्थानी भाषा में अनुवाद किया? किस शासक के शासनकाल में आनंद राम ने पहली बार गीता का राजस्थानी भाषा में अनुवाद किया? तो ये किया था अनूप सिंह ने। किसने? अनूप सिंह। बीकानेर के किस शासक की मृत्यु के बाद उनके पाँच बेटों ने बीकानेर राज्य को पाँच भागों में बांट लिया, जिसको पंचपाना कहा जाता है? तो ये बांटा था शार्दुल सिंह ने। किस शासक की मृत्यु के बाद है? शार्दुल सिंह की जब मृत्यु हुई उसके बाद उन्होंने पाँच बेटों ने बीकानेर राज्य को पाँच भागों में बांट दिया, जिसको पंचपाना कहा जाता है। बीकानेर के किस शासक ने नोता, नोता का मतलब विवाह निमंत्रण कर तथा तकनीसी की भांच यानी कि उत्तराधिकारी कर समाप्त कर दिया? तो ये बीकानेर के शार्दुल सिंह ने समाप्त कर दिया। बीकानेर महाराजा जिनका जन्म बीकानेर में हुआ था, जबकि मृत्यु उन्नीस सौ में मुंबई में हुई थी, तो ये किसमें? गंगा सिंह। कौन थे? जन्म तो बीकानेर में हुआ गंगा सिंह का, जबकि मृत्यु उन्नीस सौ में मुंबई में।
1931 में रामदेवरा में बाबा रामदेव जी के मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो 1931 में रामदेवरा यानी कि जैसलमेर के अंदर बाबा रामदेव मंदिर का निर्माण करवाया था गंगा सिंह ने। बीकानेर के किस शासक को आधुनिक भारत का भागीरथ तथा राजस्थान का भागीरथ उपनाम से जानते हैं? तो ये भी गंगा सिंह को जानते हैं। किसके शासनकाल में बीकानेर राठौड़ी ख्यात में जोधपुर व बीकानेर के राठौड़ वंश का वर्णन किया गया? उस समय थे सूरत सिंह, ठीक है, यानी कि बीकानेर राठौड़ी ख्यात में जोधपुर व बीकानेर राठौड़ वंश का वर्णन किया गया सूरत सिंह के शासनकाल में। किस शासक ने देशनोक में करणी माता के मंदिर को आधुनिक स्वरूप दिया? तो ये सूरत सिंह ने। किसने? सूरत सिंह ने। बीकानेर के किस शासक को अहमद शाह ने श्री राज राजेश्वर महाराजा राजे महाराजा शिरोमणि श्री गज सिंह तथा सात हजार मनसब का प्रदान किया था? तो उस समय थे गज सिंह। कौन थे? शासक थे गज सिंह। चौहानों की उत्पत्ति ब्राह्मण वंश से मानते हैं। तो चौहानों की उत्पत्ति ब्राह्मण से मानते हैं दशरथ शर्मा। ये विद्वान थे, दशरथ शर्मा विद्वान है और ये चौहानों की उत्पत्ति ब्राह्मण वंश से मानते हैं। चौहानों की उत्पत्ति के संबंध में कथन देखो। गौरी शंकर हीराचंद ओझा सूर्यवंशीय क्षत्रिय मानते हैं इनको। अचलेश्वर मंदिर के लेख में इन्हें चंद्रवंशीय माना गया है चौहानों को, और चंद्रबदई इन्हें अग्निकुंड से उत्पन्न मानती है। किसको? चौहानों को, चंद्रबरदाई। नौ सौ तिहत्तर ईस्वी के हर्षनाथ लेख से किस चौहान शासक की विजयों का उल्लेख मिलता है? देखो, इससे पहले अपने मेवाड़ भी पढ़ लिया, मारवाड़ पढ़ लिया, बीकानेर पढ़ लिए, अब अपने आ जाते हैं चौहान वंश। चौहान वंशों की यहाँ से बात स्टार्ट हो जाती है। तो विग्रहराज द्वितीय की, यानी कि उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी के हर्षनाथ लेख से विग्रह द्वितीय शासक की विजयों का उल्लेख मिलता है। किस ग्रंथ में चौहान शासक गोविंद तृतीय की उपाधि वेरीगट यानी कि शत्रु संहारक मिलती है? वो मिलती है किसकी? पृथ्वीराज विजय ग्रंथ में। पृथ्वीराज विजय ग्रंथ किसका है? जयानक का। पांच सौ इक्यावन ईस्वी में सांबर में चौहान वंश की नींव डाली थी वासुदेव चौहान ने। किसने डाली थी? वासुदेव चौहान ने। चौहान शासकों का सही कालक्रम बताइए। तो सबसे पहले अजय राज आए थे अजमेर के अंदर, फिर अर्णोराज, फिर विग्रहराज चतुर्थ आए थे। किस साहित्यकार ने विग्रहराज चतुर्थ के बारे में कहा कि वह कालिदास और भवभूति की होड़ कर सकता था? तो ये कहा था किलहॉर्न ने। किसने कहा था? किलहॉर्न ने। मेवाड़ पर शाकंभरी के चौहान शासकों का अधिकार कब हुआ? मेवाड़ पर है शाकंभरी के चौहान शासकों का अधिकार हुआ था बारहवीं सदी में। कब हुआ था? बारहवीं सदी में। शाकंभरी से निकलने वाली शाकंभरी चौहानों की सबसे प्राचीन शाखा कौन सी थी? तो शाकंभरी से निकलने वाली शाकंभरी चौहानों की सबसे प्राचीन शाखा थी नाडोल के चौहान। कौन थे? नाडोल के चौहान। कौन सा शासक जालोर के चौहान वंश से संबंधित था? तो जालोर के चौहान वंश से संबंधित था कीर्तिपाल, समर सिंह और उदय सिंह। तो ये जालोर के चौहान वंश से इनका संबंध था।
चौहान वंश के प्रतापी शासक विग्रहराज द्वितीय ने अनिहल पाटन के किस चालुक्य शासक को पराजित करके उसे कर देने को विवश किया था? तो ये मूलराज प्रथम को। इसको चौहान वंश के प्रतापी शासक विग्रहराज द्वितीय ने क्या है, अहिन पाटन के मूलराज प्रथम चालुक्य शासक को पराजित करके उसे कर देने का विवश किया था। अजमेर के किस चौहान शासक ने दिल्ली की तोमर शासक को पराजित करके दिल्ली को अपने राज्य का अंग बना लिया था? तो ये बनाया था विग्रहराज चतुर्थ ने। विग्रहराज चतुर्थ चौहान को विद्वानों का आश्रयदाता होने के कारण किस उपनाम से जाना जाता था? तो ये आश्रयदाता होने के कारण कवि बांधव के नाम से जाना जाता था। पृथ्वीराज तृतीय की आवश्यकता के दौरान शासन कार्य में उसके प्रधानमंत्री का सहयोग और मार्गदर्शन रहता था। यह प्रधानमंत्री कौन था? तो उस समय था केमास। कौन था? केमास प्रधानमंत्री थे। पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समकालीन शासक थे। अब देखो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समकालीन, देखो एक तो कन्नौज का गहड़वाल शासक जयचंद्र था, गुजरात का नरेश भीम द्वितीय था, गौर प्रदेश का शासक मोहम्मद गोरी था। उस समय किसके समय? पृथ्वीराज चौहान के समकालीन थे ये। चौहानों का मूल स्थान माना जाता है, तो चौहानों का मूल स्थान माना जाता है स्पादलक्ष। शाकंभरी के चौहान वंश के संस्थापक कौन थे? तो वासुदेव चौहान। कौन थे? वासुदेव चौहान। अजमेर नगर किसने बसाया? तो अजय राज ने अजमेर नगर बसाया था। और अजय देव के नाम से चांदी के सिक्के किस चौहान शासक ने लगाए थे? तो ये अजय राज ने जारी करवाए थे। तो आज की क्लास अपने यहीं पर रोक लगाते हैं। अब यहाँ से तीन से तीन सौ चार क्वेश्चन अपने कवर कर लिए। इससे अपने चार नंबर जो पार्ट है वो कल अपने सात बजे चर्चा करेंगे, क्योंकि लगभग अपने डेली अपने सौ क्वेश्चनों को वन लाइनर को क्वेश्चनों पर अपने रिवाइज करते जाएँगे। तो ये लगभग क्लास मान के चलो लगभग पच्चीस मिनट की क्लास में आपको यहाँ पे करवा रहा हूँ, क्योंकि हिस्ट्री आपकी यहाँ पे क्लियर है हो जाएगी धीरे धीरे। बड़ा शानदार क्वेश्चन है। अब अगर क्वेश्चन आएगा हिस्ट्री से तो आपका यहाँ से क्वेश्चन एक भी बार है नहीं जाएगा। बस आप डेली सात बजे आप तैयार रहा करो, सात बजे इस क्लास का टाइम है शाम को, और डेली आपको सुबह मेरी इंडिया वर्ल्ड की CURRENT AFFAIRS की क्लास है मिलती है। बाकी आपकी सुचना सहायक का एग्जाम है, सुचना सहायक एग्जाम वाले जो साथी तैयारी करें ना उनके लिए भी ये क्लास रामबाण साबित होगी। बस पार्ट वाइज पार्ट आप क्लास वाइज है देखते रहना। तो जाते जाते सारे विद्यार्थी वीडियो को लाइक शेयर करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।